Hello students, this is the second part of chapter 4 for class 3rd. Students, आज का हमारा topic क्या है? Color Picker Tool. ठीक है? सबसे पहले हम इसके बारे में जान लेते हैं. Color Picker Tool क्या होता है? The Color Picker Tool is used to pick a color from an exiting object and reuse in other object within the same drawing area. यानि Color Picker Tool का यूज क्या होता है कि जो हम किसी drawing area से color उस महाँ से pick कर लेते हैं और उसको दूसरी, अगर हमने दूसरा कोई drawing बनाया है, तो same color वो दूसरी drawing में आपका आजाता है. चिक? अब हम इसको practical करके बताते हैं कि practical में ये कैसे होगा? तो students देखेगा practical ध्यान से. तो students देखे, step 1 क्या दिया हुआ हमारा? Click on the home tab and draw a triangle. तो हम क्या करेंगे? यहाँ पे home tab पे हमने click किया और यहाँ से ये देखे, triangle दिया हुआ है. हमने यहाँ पे triangle पे click किया. Second step में देखे, क्या लिखा हुआ है? तो जैसे बुक में, choose a color from color group. अब हम यहाँ से color, sorry, पहले हमने click किया और यहाँ में draw भी तो करना है, तो हमने mouse का button पकड़ करके इसको drag कर दिया. ठीक है? यह अभी step 1 ही है. अब second step में है, choose a color from color group. यानि हम यह देखे, यहाँ color group है, दिख रहा है? यह color group से हमने, यहाँ पे color choose कर लिया. तो जैसे बुक में blue color है, तो मैंने भी blue color यहाँ select कर लिया. नेक्स्ट क्या है, fill color in triangle by using fill with color tool. fill with color tool कहाँ है, यह देखे students, यह देखे क्या है, यह देखे fill with color, जब हम यहाँ पे mouse का pointer लाते हैं, तो fill with color यहाँ पे option आ जाता है. तो हम यहाँ से इस पे क्लिक करेंगे, fill with color tool पे, और यह हमने यह देखे, यहाँ पे color fill कर दिया, तो यह देखे, color fill आ गया. ठीक है, next chapter, sorry, step 4 क्या है, draw an oval as another object, यानि कि हम एक oval ड्रॉ करेंगे, और दूसरा एक object हमने एक oval ड्रॉ कर लिया, ठीक. step 5 में देखे, क्या लिखा हुआ है, select the color picker tool from the tool group and click inside the triangle to copy the color. यानि कि अब यह देखे, यहाँ पे, जहाँ पे fill with color था, उसी के नीचे just दिया हुआ है color picker. अब हमने यहाँ से color picker tool पे click किया, और इसके बाद में हमें कहाँ click करना है, inside the triangle, हम यहाँ पे click कर देंगे, ठीक है? अब इसके बाद में move, अब देखे, यहाँ पे क्या हो गया? यह यहाँ पे, अब वापस से हम इस, इस oval में हम click करेंगे, तो यह देखे, यहाँ पे जो color है, यहाँ पे यह change हो जाएगा, यानि कि जो color आपके इस triangle में था, वही color, आपने color picker tool से pick कर लिया, और इस नया जो आपने object बनाया था, इसमें आपका जो picture है, वो इसमें, sorry color जो है, वो इसमें fill हो गया, okay students, तो यह है steps, आप करके देखेगा इसको, thank you